ahmed, ahmed के बच्चे, उठो। ये तुम home work कर रहे हो कि सो रहे हो?
मुझे बहुत neend आ रही है sadia P.
Home work complete हो गया तुम्हारा?
थोड़ा सा बाकी है, subah जल्दी उठ के कर लूंगा। अभी बहुत neend आ रही है।
अच्छा, चलो brush करो और bad पर जाकर सो जाओ।
अभी मुझसे कुछ नहीं होगा, brush भी subah उठ के कर लूंगा।
ahmed, अपनी बेडशीट तो ठीक कर लो, आलसी कहीं के। याद नहीं तुम्हारी islamiat की book में भी लिखा है कि सोने से पहले अपने bister को झाड़ लेना चाहिए।
हाँ, मगर अभी मुझ में himmat नहीं।
ahmed, तुमने अपने साथ साथ मेरे bad पर भी चीजें बिखेरी हुई हैं।
हाँ, मेरे bad पे कुछ है। अभी अभी कोई चीज रिंग कर मेरे ऊपर से गुजरी है।
हटो, मैं देखती हूँ।
वो देखो छिपकली अभी भी वहां है। अगर ये मुझे काट लेती तो?
इसीलिए तो कहा था कि सोने से पहले अपने bister को अच्छे तरीके से साफ करके लेटो। हमारे nabi ने इसीलिए तो अपना bister साफ करके सोने की hidayat की है कि bister में कोई kira makora ऐसा ना हो जो हमें nuksan पहुंचाए। अब आइंदा सोने से पहले bister को saf kurna मत भूलना। और sone ki dua जो मैंने तुम्हें याद करवाई थी वो याद है?
वो तो मैं थोड़ी थोड़ी भूल गया।
चलो मेरे साथ साथ पढ़ो। अल्लाहुम्मा
अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया।
बिस्मिका अमूतु व अहया। तर्जुमा, ए अल्लाह, मैं तेरे ही नाम से मरता हूँ और तेरे ही नाम से zinda hona हूँ। सोने से पहले इस दुआ को her roz पढ़कर सोना चाहिए। इस तरह अल्लाह की rehmat शामिल हाल रहती है और neend से भी भरपूर faida हासिल होता है। Subah जब आंख खुले तो भी अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र अदा करते हुए ये दुआ पढ़नी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी
अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी
अहयाना
अहयाना
बअदमा अमातना व इलैहिन नुशूर।
बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर।
तर्जुमा, तमाम तारीफ़ें इस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें मौत के बाद ज़िंदगी बख्शी और इसी की तरफ हमको जाना है। चलो अब सो जाओ, subah जल्दी उठकर तुम्हें अपना home work भी complete करना है।
ठीक है, अब मैं आइंदा ज़रूर ख्याल रखा करूंगा।